हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का JR Classes में। मेरा नाम है रवि। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और आज हम बात करेंगे बिन्सर ईयर बुक सीरीज उत्तराखंड के लिए, जिसमें हम बात करेंगे करंट अफेयर के महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो आज हमारा डे सिक्स है जो कि बिन्सर ईयर बुक का हम कर रहे हैं। इससे पहले हमने पांच क्लास है जो कि कर दी हैं, आप लोग उनको देखना। उत्तराखंड के बिन्सर ईयर से क्वेश्चन जो करंट अफेयर से लेके पूछे जाते हैं उनको मैंने यहाँ पर कराया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आप यहाँ पर हिंदी की क्लास देख सकते हैं। अगर आपने अभी तक हिंदी नहीं पढ़ी है तो बिल्कुल बेसिक से यहाँ पर आपको हिंदी कराई जा रही है। उत्तराखंड के पर्यटन और कंप्यूटर वाली क्लास भी आप ज़रूर देखना, यहाँ से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। और रीजनिंग अगर आपने अभी तक नहीं पढ़ी है तो आप रीजनिंग भी यहाँ से देख सकते हैं। इसके अलावा क्वेश्चन पेपर भी आप यहाँ पर से हल कर सकते हैं, जो कि ओल्ड क्वेश्चन पेपर हैं, पुराने पेपर हैं, यानी कि प्रीवियस ईयर पेपर यहाँ पर मैं करा रहा हूँ। अगर आपने प्रीवियस ईयर नहीं लगाए हैं अभी तक तो आप लोग इनको देखना। तो चलिए भाई, और इसके अलावा देख सकते हैं आप यहाँ पर शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आपको महत्वपूर्ण रचनाएँ हैं जो कि कराई जा रही हैं, जैसे कि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हो गया, जयशंकर प्रसाद जी, इनके मैंने रचनाओं को यहाँ पर मात्र एक मिनट के अंदर कराने की कोशिश कर रखी है, तो आपके एग्जाम के लिए ये भी इम्पोर्टेंट रहेंगे। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। और उत्तराखंड का पहला क्वेश्चन है जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। उत्तराखंड को आपदाओं का प्रदेश भी कहा जाता है। राज्य में आपदा प्रबंधन के लिए कौन जिम्मेदार है? तो उत्तराखंड में राज्य आपदा प्रबंधन का यहाँ पर गठन किया गया था जब केदारनाथ की आपदा आई थी उसके बाद। तो ऑस्ट्रेलिया के मॉडल पर इसको तर्ज, ऑस्ट्रेलिया के मॉडल के तर्ज पर इसको यहाँ पर स्थापित किया गया था। तो उसका आपको नाम बताना है। तो इसका जो नाम होगा वो होगा आपदा प्रबंधन प्राधिकरण। ठीक है दोस्तों, राज्य में आपदा प्रबंधन के लिए कौन जिम्मेदार है? तो आपदा प्रबंधन प्राधिकरण। अगला क्वेश्चन है, ओम प्रकाश के स्थान पर किस अधिकारी को उत्तराखंड का मुख्य सचिव बनाया गया है? तो उत्तराखंड का मुख्य सचिव कौन है भाई? और ये सत्रहवें नंबर के हैं, क्योंकि ओम प्रकाश जो थे वो सोलहवें नंबर के थे। तो ये है एस एस संधू। कौन है? S S Sandhu. अब अगर हम इनकी बात करें तो पहले मुख्य सचिव आपसे पूछ लिए जाते हैं उत्तराखंड के, जिनका नाम है अजय विक्रम सिंह। ठीक है दोस्तों, आप लोग इतनी बात है जो कि ध्यान में रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखो, वंदना कटारिया को लेकर पूछा गया है, हरिद्वार जनपद की वंदना कटारिया किस खेल से संबंधित हैं? तो इनका संबंध है हॉकी से। इनके बारे में कुछ चीज़ें जान लो जो कि आपके एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं अर्जुन पुरस्कार 2021 के लिए इनको चुना गया था और इनको अवार्ड मिला अर्जुन अवार्ड 2021 में।
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इनको ये अवार्ड दिया था। उसके अलावा इनके बारे में क्या पूछा जा सकता है? उत्तराखंड राज्य सरकार के महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास विभाग का इनको ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया गया है। किसका एम्बेसडर बनाया गया है? उत्तराखंड के महिला सशक्तिकरण एवं बाल विकास विभाग का। तो ये चीज़ आपको नोट डाउन कर लेनी है। उसके अलावा आपको ये ध्यान में रखना है कि तीलू रौतेली पुरस्कार 2021 का इनको दिया गया था। ठीक है दोस्तों, इतनी चीज़ें हैं जो कि आपको ध्यान में रखनी है। उसके अलावा टोक्यो ओलंपिक से ध्यान में रखना है कि महिला हॉकी टीम ने यहाँ पर शानदार प्रदर्शन किया था। और जो वंदना कटारिया हैं, हरिद्वार हरिद्वार के रोशनाबाद के निवासी हैं ये, इन्होंने एक मैच में तीन गोल करके यहाँ पर महत्वपूर्ण प्रदर्शन वहाँ पर किया था। इतनी बात है जो कि वंदना कटारिया से आपसे पूछी जा सकती हैं, तो आप लोग इनको ध्यान में रखना। ये जो टोक्यो ओलंपिक है इसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बनाई है, आप लोग देख सकते हैं करंट अफेयर वाले में जाकर। टोक्यो ओलंपिक में कौन से पदक किसको मिला है, कौन सा क्या मिला है, सारी चीज़ें वहाँ पर मैंने बता रखी है, तो आप लोग उसको ज़्यादा डिटेल में देख सकते हैं। मात्र पाँच से छः मिनट की वीडियो है और वहाँ पर से आपको एक नंबर का करंट अफेयर का क्वेश्चन देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन, इस बार राज्य देवभूमि खेल रत्न और Devbhoomi Dronacharya Devbhoomi life time achievement award की घोषणा नहीं की गई, ये पुरस्कार कब से शुरू किए गए थे? तो ये जो पुरस्कार हैं वर्ष 2013 से शुरू किए गए थे। तो इतनी बात है जो कि आपको ध्यान में रखनी है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, उत्तराखंड राज्य सेवा का अधिकार के आयुक्त कौन हैं? उत्तराखंड राज्य सेवा का अधिकार के आयुक्त कौन है? ऑप्शन है S S Sandhu, A P S Rawat, Anil Raturi या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं भूपाल सिंह मनराल, भूपाल सिंह मनराल को मुख्य सचिव एस एस संधू ने यहाँ पर राज्य के उत्तराखंड सेवा अधिकार का यहाँ पर आयुक्त की शपथ दिलाई है। तो आपसे यही क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप बोलेंगे भूपाल सिंह मनराल। भूपाल सिंह मनराल कौन है? उत्तराखंड सेवा अधिकार आयोग के आयुक्त हैं। इनको सचिव ने नियुक्त यहाँ पर शपथ दिलाई थी, ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। ये देख सकते हैं यहाँ पर है इनकी तस्वीर। उसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। वाइस एडमिरल संदीप नैथानी को नौसेना का चीफ ऑफ मैरी मटेरियल बनाया गया है। वे मूल रूप से उत्तराखंड के किस जनपद के रहने वाले हैं? तो एडमिरल संदीप नैथानी ये कहाँ के निवासी हैं? उत्तराखंड के। उत्तराखंड में कहाँ से? पौड़ी गढ़वाल से। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखो, नीति आयोग द्वारा जारी सतत विकास लक्ष्य सूचकांक में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? तो 2021 की ये रैंक की बात कर रहा है, ठीक है दोस्तों। तो 2021 में इसका जो रैंक था नीति आयोग की सतत विकास लक्ष्य सूचकांक में सातवां स्थान था। अगला क्वेश्चन है 33, जून 2021 में आईएमए देहरादून में हुई पासिंग आउट परेड में उत्तराखंड से कितने युवा सैन्य अधिकारी पास आउट हुए? तो कितने हुए थे? ऑप्शन आपके पास हैं, 33 का ऑप्शन हो जाएगा बी, 37 इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की विधानसभा में पर्यावरणविद स्वर्गीय सुंदरलाल बहुगुणा का चित्र लगाया गया है? तो सुंदर बहुगुणा का जो चित्र है वो दिल्ली विधानसभा में लगाया गया है, ठीक है दोस्तों। सुंदरलाल बहुगुणा जी के बारे में मैंने पूरी डिटेल में एक वीडियो बनाई है व्यक्ति परिचय वाली, तो आप देख सकते हैं, आपको लिंक जो है वो कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा इसका, ठीक है। तो इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पुष्कर सिंह धामी से पहले कितने व्यक्ति उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पद पर रहे हैं? तो उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पद पर यहाँ पर पुष्कर सिंह धामी से पहले 9 मुख्यमंत्री रह चुके हैं। तो अब आपको ये बताना है कि वर्तमान में, अगला क्वेश्चन इसका जो आंसर है आप करोगे कि पुष्कर सिंह धामी से पहले उत्तराखंड में कितनी बार मुख्यमंत्री पद के लिए शपथ ग्रहण हुआ है? तो शपथ ग्रहण आपको बतानी है कितनी बार हुआ है, क्योंकि भुवन चंद खंडूरी जो थे वो दो बार मुख्यमंत्री बनाए गए थे, तो हम उनको यहाँ पर अलग अलग गिनेंगे मुख्यमंत्री पद के लिए। लेकिन अगर व्यक्ति की बात करेंगे तो व्यक्ति तो एक ही है वो, ठीक है दोस्तों। तो आप लोग इस चीज़ का ध्यान में रखना। तो उनको यहाँ पर 2007 से 9 तक बनाया गया था, उसके अलावा फिर 11 से 12 के बीच में भी बनाया गया था, तो दो बार रहे थे। व्यक्ति के तौर पर यहाँ पर उनको एक गिना जाएगा, अगर मुख्यमंत्री के तौर पर कहेंगे तो उनको दो बार गिना जाएगा। तो आप लोग इस चीज़ का ध्यान में रखकर ये 36 वाले क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर कमेंट बॉक्स में करेंगे। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष बनाए गए गणेश गोदियाल किस विधानसभा क्षेत्र से विधायक रहे हैं? तो 37 का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन डी। इस टाइप के प्रश्न आपके अब नहीं बनेंगे और आप लोग इसको ज़्यादा यहाँ पर ध्यान में ना रखें, जो भी इंपॉर्टेंट होंगे उनको मैं बता दूंगा आपको।
अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और टोक्यो ओलंपिक में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ तीन गोल बनाकर महिला हॉकी टीम को क्वार्टर फाइनल में पहुंचाने वाली वंदना कटारिया किस जनपद की हैं? तो ये अभी हमने डिस्कस कर लिया है ये वाला क्वेश्चन, तो आपको घुमा घुमा के भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इससे पहले हमने देखा था, दूसरा क्वेश्चन था, लेकिन नाम वंदना कटारिया का ही था। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि किस टीम के खिलाफ उन्होंने तीन गोल यहाँ पर दागे थे, तो दक्षिण अफ्रीका का नाम वहाँ पर आ जाएगा, दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A Haridwar. Next question है, केंद्र में रक्षा और पर्यटन राज्य मंत्री बनाए गए अजय भट्ट किस संसदीय क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो अजय भट्ट का जो क्षेत्र है वो है नैनीताल जनपद, नैनीताल क्षेत्र है इनका संसदीय क्षेत्र। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड की पहली रेडियो कलाकार और लोक गायिका कबूतरी देवी की बहन के नाती इन दिनों गायकों के क्षेत्र में देश विदेश में ख्याति अर्जित कर रहे हैं, वे कौन हैं? 2021 की अगर हम बात करें तो ये इंडियन आइडल में आए थे, पवनदीप राजन इनका नाम है। अब आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि इनका जो जन्म स्थान है वो किस जिले से है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देहरादून से किस पर्यटन स्थल के लिए सुरंग बनाने की योजना बनाई गई है? देहरादून से, तो यह है टिहरी झील के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 31 दिसंबर 2021 तक 18 वर्ष से ज़्यादा उम्र के सभी लोगों को कोविड टीकाकरण करने का लक्ष्य रखा गया था। शत प्रतिशत लोगों को पहली खुराक देने वाला कौन सा जनपद है? तो ये आपसे पूछा जा सकता है इस टाइप के प्रश्न की जो पहली खुराक है उसको देने वाला कौन सा राज्य है जो कि उत्तराखंड का पहला जनपद बन गया है। तो उत्तराखंड का बयालीसवें का ऑप्शन हो जाएगा बी, बागेश्वर में सबसे पहली डोज है जो कि 100% लोगों को यहाँ पर दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2021 में राज्य विधानसभा के कार्यकाल के अंतिम छः महीने तक कौन सा क्षेत्र बिना प्रतिनिधित्व के रहा था? तो यहाँ पर जब चुनाव हुए थे तो उससे पहले एक विधानसभा क्षेत्र था, कौन सा विधानसभा क्षेत्र था जो कि बिना प्रतिनिधित्व के रहा, रहा था, ये आपको बताना है। तो ये है गंगोत्री विधानसभा क्षेत्र। अगला क्वेश्चन है, सृष्टि गोस्वामी को एक दिन के लिए उत्तराखंड की मुख्यमंत्री बनाया गया था और ऐसा किस उपलक्ष्य में किया गया था? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर किया गया था या फिर राष्ट्रीय बालिका दिवस पर? तो राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय बालिका दिवस, जो कि 24 जनवरी को मनाया जाता है। राष्ट्रीय बालिका दिवस 24 जनवरी को मनाया जाता है। अब आपसे एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि जो सृष्टि गोस्वामी हैं इनका संबंध किस जिले से है? तो इनका संबंध हरिद्वार जिले से है। ये भी आपको इम्पोर्टेंट चीज़ है जो कि ध्यान में रखनी है। ठीक है दोस्तों, अब हम चलते हैं अगला क्वेश्चन।
वरिष्ठ कांग्रेस नेता इंदिरा हृदयेश के निधन के बाद राज्य विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष किसको बनाया गया था? तो 45 का हो जाएगा ऑप्शन डी प्रीतम सिंह। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड को विश्व भर के हिंदुओं की आध्यात्मिक राजधानी बनाया जाएगा, यह कथन किसका है? तो विधानसभा चुनाव से पहले अरविंद केजरीवाल आम आदमी पार्टी दिल्ली के मुख्यमंत्री ने उत्तराखंड में आकर ये घोषणा की थी कि उत्तराखंड को विश्व की हिंदुओं की विश्व भर में हिंदुओं की आध्यात्मिक राजधानी बनाया जाएगा। तो ये इसका ऑप्शन हो जाएगा D Arvind Kejriwal. Next question है, और ये नेक्स्ट क्वेश्चन तो आपसे नहीं पूछा जाएगा मुझे नहीं लगता, तो आप लोग इसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं, बट इसका आंसर अगर हम देखें तो आप लोग देख सकते हैं 47 का आंसर हो जाएगा option A Haridwar. Next question important है, उत्तराखंड के सत्यम दारमोड़ा का नाम प्रतिष्ठित फोर्ब्स पत्रिका ने एशिया हंड्रेड में शामिल किया है। फोर्ब्स ने एशिया के 100 प्रतिष्ठित लोगों की लिस्ट जारी की, उसमें उत्तराखंड के सत्यम नदेला को सत्यम दारमोड़ा को जी को यहाँ पर शामिल किया था। तो सत्यम की जो कंपनी है उसने किस क्षेत्र में उपलब्धि हासिल कर रखी है ये आपको बताना है। तो इनका जो संबंध है वो कम क्षेत्र कम खर्च में ज़्यादा तेज इंटरनेट प्रोवाइड कराने वाला एक स्टार्टअप था, जिसको फोर्ब्स ने एशिया के 100 प्रतिष्ठित लोगों की लिस्ट में शामिल किया था। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन, उत्तराखंड के अनुराग रमोला को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया, वे मूल रूप से किस जनपद के हैं? अनुराग रमोला राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 ये पूछा जा सकता है। तो ये है अनुराग रमोला का संबंध 49वें का ऑप्शन सी टिहरी से। आज का लास्ट क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, 24 अप्रैल 2021 को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया गया पूरे देश भर में। तो इस अवसर पर 224 ग्राम पंचायतों को विभिन्न श्रेणियों में पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इनमें से उत्तराखंड की कितनी ग्राम पंचायतें शामिल हैं? तो पचासवें का ऑप्शन हो जाएगा ए 10 ग्राम पंचायतें। 24 अप्रैल राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। तो गाइज आज की वीडियो में इतना ही। Thank you so much, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर ज़रूर करना और वीडियो को शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो थैंक यू सो मच.